So, hello friends, what's up, क्या हाल चंग, I hope the block बढ़िया हो, welcome to another video, let's go So, वाद का टोपिक है, Top range एटकार पोकेमान, रेंच पोकेमान में कौन अच्छा खेल रहा है आभी, तो देखो, रेंच पोकेमान ऐसा होता है, kill तो कर लेते हैं, और साथी साथ दूर से kill करते हैं, और साथी साथ स्टील भी कर लेते हैं, स्टील के लिए एफ पोकेमान यूस ह होते हैं, और kill तो कोस्टेक तो चलता ही डाता है, तो आज बताएंगे, इस मेटा में जो पोकेमान बहुत ही खतरनाक अच्छा चल रहा है, तो देखो, फास में आता है, सिंदारेंस, देखो, सिंदारेंस पोकेमान को तो बाप तो मिलाई है, और साथी तस इसका फ्री स्की में जो हॉलवार स्कीन था, उसको देखे इसको बहुत ही अच्छा माना दिया है, बड़ थोड़ा सा हेल काम है, बाद इसका डेमेज पावर और रेंच अटकर में इसके आगे कोज नहीं है, तो देखो, एनिवासरी चल रहा है, इसलिए स्प्री स्कीन मिला है, नहीं तो न पाइड़ बॉल, भाई साब बहुत ही बाफ कर दिया है, और जितना लेवल बड़ेगा, उधना पाइड़ बॉल का पावर रहेगा, तो नेक्स पोकेमट का तरब बढ़ते हैं, नेक्स पोकेमन भी बहुत ही आच्छा है, ये भी दूर से कील भी करते हैं और स्टील भी कर तो इसका नेम है बेनुसौड एक एक कर फोकेमोन है तो इसका बेस्ट मुवसेट आवी के लिए चल रहा है सोलार बीम प्लास स्लाज़बॉम तो यह जो सोलार बीम मुवसेट हैना यह बहुत ही रेंज लेते और साथी साथ बहुत ज्यादा ही डैमेज कर लेते लाग भावक का 80% HP घटा देते और ए अपोनेंट पोकेमोन का मुवमेंट स्पीड ठोड़ा घटा देते और साथ साथ थोड़ा थोड़ा देमेज करते यह भी बहुत ही बढ़िया चार रहा है और नेक्स नेक्स पोकेमोन सब को तो पता ही है जो स्नाइपिंग में माईड है इसका नेम है सब्सक्राइड दू आई एक रिंच अटाकर्टव रहते पोकेमोन है इसका जो दो मुवसेट है ओ दोनों भी आच्छा चार रहा है इसका जो स्पिड सेकेल फ्लास सेड़ेव स्निक का मुवसेट है मुवसेट तो बहुत ही ज्यादा रेंज लेते और वान साट में बहुत ह ज़्यादा कर लेते हैं यह मुवसेट बहुत ही बढ़िया चल रहा है बट हम बोले तो एक बद दूसरा मुवसेट ट्राइ कर ले ना जोरूर इसका दूसरा मुवसेट है रेजर लीफ प्लास लीफ स्ट्रोम पहले पोकेमोन को पास से हाटा देते दूर में इसका बद रेज मुप रेंज में बहुत ही अच्छा है तो एक था टॉफ रेंज पोकेमान जो आभी के लिए बेस्ट है तो फिर मिलते हैं आगला वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई और टेक क्यार टाटा